तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हाल ही में आरपीएससी के द्वारा आरएस भर्ती 2021 के फाइनल जो मार्क्स हैं वो यहाँ पे आउट कर दिए हैं। तो उस, इस वीडियोस में हम बात करेंगे कि आरएस भर्ती 2021 में फाइनली जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उन्होंने जीएस फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ में किस प्रकार से मार्क्स जो हैं उनका औसतन उन्होंने प्राप्त किया। साथ ही अपन बात करेंगे जो आरपीएससी के द्वारा गठित किए गए जो पैनल थे इंटरव्यूज़ में, इंटरव्यू बोर्ड जो थे, उन्होंने किस प्रकार से कैंडिडेट्स को मार्क्स दिए और कैसे कैसे मार्क्स का यहाँ पे औसतन यहाँ पे रहा। तो चलिए बात कर रहे हैं, साथ ही अपन ये भी बात करेंगे किस प्रकार से मार्क्स इंटरव्यूज़ के मार्क्स यहाँ पर रैंक में जो है उनके प्रभावित किया और किस प्रकार से रैंक्स को यहाँ पे डिसाइड यहाँ पे इंटरव्यू मार्क्स यहाँ पे किया गया। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं आरपीएससी के द्वारा फर्स्ट रैंकर यानी कि आरएस भर्ती 2021 में जिन्होंने प्रथम स्थान यहाँ पे राजस्थान में प्राप्त किया है, तो उनकी यहाँ पे मार्कशीट मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इन्होंने जीएस फर्स्ट यानी कि जनरल स्टडी फर्स्ट में इन्होंने एक सौ ग्यारह पॉइंट पिचहत्तर, आपको बता दूँ एक पेपर यहाँ पे 200 नंबर का होता था, इसी प्रकार से टोटल यहाँ पे चार पेपर थे, तो 800 नंबर के हमारे पास में टोटल जो है वो थ्योरेटिकल था और 100 नंबर का इंटरव्यूज था। तो इस प्रकार से आउट ऑफ हम बात करें तो 900 में से ये जो टोटल मार्क्स हैं यानी कि ग्रैंड टोटल जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद में बात करें जनरल स्टडी फर्स्ट में इन्होंने एक दो सौ में से एक सौ ग्यारह पॉइंट पिचहत्तर प्राप्त किए। इसी प्रकार से paper second general study second में इन्होंने चौरानवे पॉइंट पिचहत्तर, साथ ही जीएस जो थर्ड है उन्होंने एक सौ बाईस पॉइंट पच्चीस, साथ ही पेपर जो जनरल हिंदी का है और जनरल इंग्लिश का है पेपर फोर्थ, तो उसमें इन्होंने एक सौ सोलह पॉइंट पिचहत्तर प्राप्त किए। इसी प्रकार से मेंस मुख्य परीक्षा में इन्होंने चार सौ पैंतालीस पॉइंट पचास जो मार्क्स हैं वो इन्होंने यहाँ पे मुख्य परीक्षा के रिटर्न एग्जामिनेशन में यहाँ पे प्राप्त किए। उसके बाद में इन, इनका इंटरव्यूज़ यहाँ पे आरपीएससी पैनल के द्वारा लिया गया। तो इंटरव्यूज़ के दौरान आप देख सकते हैं कि सैंतालीस नंबर इन कैंडिडेट को जो आरपीएससी मेंबर्स के द्वारा दिए गए। आप देख सकते हैं इन कैंडिडेट्स ने रिटर्न में कितना यहाँ पे इन्होंने स्ट्रगल करके रिटर्न में कितना अच्छा मार्क्स ऑब्टेन करके इन्होंने ऑल राजस्थान में इन्होंने फर्स्ट रैंक ऑब्टेन की, यानी कि इनका रैंक जो है इंटरव्यूज से इतना ज़्यादा इनके ऊपर इफेक्टेड नहीं पड़ा। हालांकि इन्होंने मेंस में जो पेपर हैं जनरल स्टडीज़ के वहाँ से इन्होंने अच्छा एवरेज अच्छे मार्क्स इन्होंने ऑब्टेन किए। तो इस प्रकार से इनकी रैंक्स पे कुछ ज़्यादा वेरिएशन यहाँ पे देखने को आपको नहीं मिला। लेकिन हम बात करें पिछली बार यहाँ पे जो आरएस भर्ती दो हज़ार अठारह के जो रिजल्ट आउट आउट हुए थे, जो फर्स्ट रैंकर थे उनको यहाँ पे सतहत्तर मार्क्स यहाँ पे आरपीएससी पैनल के द्वारा इंटरव्यूज में दिए गए थे। तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा वेरिएशन यहाँ पे रैंक्स का यहाँ पे पड़ता है। और यहाँ पे ज़्यादा यहाँ पे अगर हम बात करें तो रिटर्न एग्जामिनेशंस में ही इन्होंने इतना मार्क्स ले लिया कि इनको इंटरव्यूज़ का कुछ ज़्यादा यहाँ पे इफेक्ट इनके स्कोर पे नहीं पड़ा। ओवरऑल हम बात करें तो नौ सौ में से इन्होंने ओवरऑल हम बात करें तो 900 में से इन्होंने यहाँ पे चार सौ बानवे पॉइंट पचास यानी कि चार सौ बानवे मार्क्स इन्होंने टोटल जो 900 में से आउट ऑफ 900 में इन्होंने प्राप्त किया। इसी प्रकार से राजस्थान में इन्होंने फर्स्ट रैंक से इन्होंने अपना स्थान काबिज किया। चलिए बात करते हैं रैंडमली कुछ मार्कशीट्स की जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं।
यहाँ पे हम बात करें मुक्ता राव की, जो कि 2018 में है, मैं उसकी भी तुलना इन कैंडिडेट से करवा देता हूँ। ये भी फर्स्ट रैंकर थी 2018 में, मुक्ता राव इनका नाम था। इसी के साथ में हम बात करें थोड़ा इनके बारे में, तो यहाँ से आप देख सकते हैं जनरल स्टडीज़ में इन्होंने यहाँ पे 101 मार्क्स यहाँ पे ऑब्टेन किए। जीएस पेपर के सेकंड में इन्होंने 107 मार्क्स ऑब्टेन किए, 102 मार्क्स इन्होंने जनरल पेपर थर्ड में प्राप्त किए। इसी प्रकार से पेपर फोर्थ में इन्होंने 138 प्राप्त किए और उसके बाद मेंस जो टोटल ग्रांट है वो चार सौ उनचास इन्होंने प्राप्त किए और 77 मार्क्स जो है इन्होंने इंटरव्यूज़ में ऑब्टेन किए। तो इस प्रकार से 526 मार्क्स यहाँ ओवरऑल यहाँ पे फर्स्ट रैंक लाने के लिए इनको लाने पड़े। लेकिन अभी हम बात करें 2021 के कैंडिडेट का, तो इन्होंने यहाँ पे चार सौ बना बानवे चार सौ बानवे पे इन्होंने टॉप रैंक यहाँ पे हासिल कर ली, फर्स्ट रैंक यहाँ पे इन्होंने प्राप्त कर ली। तो दे, दोस्तों देख सकते हैं कि, कि ज़्यादा मार्क्स का रिटर्न का यहाँ पे काफ़ी वेरिएशन यहाँ पे देखने को मिला है। नेक्स्ट कैंडिडेट की मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ जिनकी रैंक यहाँ पे दो सौ फोर्टीन है। इन्होंने जीएस पेपर में आप देख सकते हैं चौरासी हैं, फिर 89 है, फिर 95 है, फिर 99.7 है। इस प्रकार से टोटल ग्रांट इन्होंने ऑब्टेन की तीन सौ अड़सठ पॉइंट पिचहत्तर। इंटरव्यूज़ का अगर आप देखें तो इन कैंडिडेट के मात्र 43 मार्क्स इंटरव्यूज़ में इन्होंने प्राप्त किए हैं। इस प्रकार से टोटल इनके रैंक जो हैं 214 है। आगे हम बात करें कुछ मार्कशीट की ओर की, तो यहाँ पे देख सकते हैं इन कैंडिडेट्स का ओवरऑल राजस्थान में बात करें तो ग्यारहवीं रैंक से इन्होंने प्राप्त किया है। इनके पेपर फर्स्ट में 79.50 है, 91.50 सेकंड पेपर में, थर्ड पेपर में 107.75 है, 107.50 यहाँ पे फोर्थ पेपर में ऑब्टेन किए। इसी प्रकार से टोटल तीन सौ छियासी पॉइंट पच्चीस मार्क्स इन्होंने टोटल ऑब्टेन किए और इंटरव्यू में इन्होंने यहाँ पे बासठ नंबर ऑब्टेन किए। और टोटल इनकी हम ग्रांट की बात करें तो 900 में से इन्होंने चार सौ अड़तालीस पॉइंट पच्चीस मार्क्स ऑब्टेन करके ऑल राजस्थान में इन्होंने ग्यारहवीं रैंक हासिल की। आगे हम बात करें कुछ मार्कशीट्स की ओर की, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पेपर फर्स्ट से लेके पेपर फोर्थ में इनकी ग्रांट अगर देखें तो तीन सौ तिहत्तर पॉइंट पिचहत्तर इन्होंने ऑब्टेन किए। देखिए सबसे ज़्यादा एवरेज की हम बात करें तो यहाँ पे फोर्थ पेपर में सभी कैंडिडेट्स का एवरेज यहाँ पे हंड्रेड रहा है। यहाँ पे आप अगर आपने फोकस किया हो तो उसका मेन ग्रांट आपने देखा तीन सौ तिहत्तर है, इंटरव्यूज मार्क्स यहाँ पे इकसठ है और टोटल इन्होंने चार सौ चौंतीस यहाँ पे इन्होंने मार्क्स ऑब्टेन किए, फोर्टी थ्री रैंक्स इनको यहाँ पे प्राप्त हुई। आगे हम बात करें 147 रैंक्स इन्होंने यहाँ पे ऑब्टेन की। मार्क्स की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पेपर फोर्थ में यहाँ पे एवरेज यहाँ पे 95 है और थर्ड पेपर की बात करें तो 108 है, सेकंड पेपर की बात करें तो 87 है और इसी प्रकार से फर्स्ट पेपर में 85.50 है। टोटल इन्होंने भी यहाँ पे तीन सौ पचहत्तर मार्क्स ऑब्टेन किए। इंटरव्यूज में 42, आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ये मार्क्स नहीं है, एवरेज से भी एवरेज ये मार्क्स मान सकते हैं। फिर भी इन कैंडिडेट्स ने 147 रैंक यहाँ पे और राजस्थान ऑब्टेन की।
आगे हम चलते हैं पेपर फर्स्ट में, आप देख सकते हैं पिचहत्तर पॉइंट पच्चीस है। पेपर सेकंड की बात करें सतहत्तर पॉइंट पच्चीस है। पेपर थर्ड की बात करें तो यहाँ पे छियासी पॉइंट पिचहत्तर है और पेपर फोर्थ की बात करें तो 85 यहाँ पे मार्क्स हैं। टोटल यहाँ पे 324 है। इंटरव्यूज मार्क्स आप देख सकते हैं 71, हालांकि रैंक इनकी 490 है। तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा इनका इंटरव्यूज़ का इनको बेनिफिट यहाँ पे रहा है। हालांकि फर्स्ट रैंकर को भी इतने मार्क्स तो नहीं मिले इंटरव्यूज़ में। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट कैंडिडेट्स की। इनका रैंक बात करें तो थर्ड रैंक यहाँ पे राजस्थान में इन्होंने प्राप्त किया। जीएस फर्स्ट पेपर में 81.25 है, साथ ही 92.50 यहाँ पे इन्होंने पेपर सेकंड में, थर्ड पेपर में 113.25 है, 107.75 यहाँ पे फोर्थ पेपर में। टोटल इन्होंने तीन सौ चौरानवे पॉइंट पचहत्तर और पिचहत्तर मार्क्स इन, इनको यहाँ पे इंटरव्यूज मिले। काफ़ी बड़ा स्कोर यहाँ पे है, पिचहत्तर मार्क्स बहुत ज़्यादा होते हैं रैंक डिसाइड करने के लिए। लेकिन रिटर्न की हम बात करें तो एवरेज एवरेज यहाँ पे उतने ही हैं जितने बाकी कैंडिडेट्स के हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट, इनके रैंक 44 है। हालांकि इन्होंने फर्स्ट पेपर में 94.75 ऑब्टेन किए, चौरानवे जो नंबर है उन्होंने पेपर सेकंड में लिए, 100 नंबर थर्ड पेपर में, 102 फोर्थ पेपर में। टोटल इन्होंने यहाँ पे तीन सौ इक्यानवे और इसी प्रकार से इंटरव्यूज़ में आप देखें तो 43 मात्र इनको मार्क्स मिले। इसी के साथ इनको 44 रैंक यहाँ पे हासिल हुई। हालांकि इनके इंटरव्यूज़ में मार्क्स अच्छे होते तो आई होप ये भी अच्छी रैंक्स यहाँ पे मिल सकती थी इनको। आगे हम बात करें नेक्स्ट कैंडिडेट पंद्रहवीं रैंक वाले हैं जिनके टोटल मेन ग्रांट की बात करें तीन सौ बयासी है। पेपर फोर्थ में आप देख सकते हैं 113 है और पेपर थर्ड में इन्होंने अच्छा स्कोर किया 101 है। तो आप देख सकते हैं पेपर थर्ड और पेपर फोर्थ का एवरेज है, एवरेज एवरेज काफ़ी अच्छा है इनका। उसके बाद में इन्होंने इंटरव्यूज़ में 43 मार्क्स ऑब्टेन किए और टोटल 445 और इसी के साथ इन्होंने पंद्रहवीं रैंक राजस्थान में हासिल की आरएस में। नेक्स्ट मार्कशीट आप लोग देख पा रहे हैं, ये पेपर फर्स्ट है और टोटल ग्रांट हम बात करें तीन सौ इक्यानवे है। इनके इंटरव्यू मार्क्स 43 ये मैंने डिस्कस कर ली। आगे हम बात करें दो सौ इकतालीसवीं रैंक की, जिन्होंने मार्क्स ऑब्टेन की बात करें तो मेंस के टोटल यहाँ पे 345 है। इंटरव्यूज़ में इन्होंने यहाँ पे चौंसठ यानी कि चौंसठ मार्क्स ऑब्टेन किए और बाकी में देखें तो एवरेज एवरेज यहाँ पे 80 टू 90 इन्होंने एवरेज बनाया। नेक्स्ट हम बात करते हैं नेक्स्ट कैंडिडेट्स की, विनोद सोनी इनका नाम है। हालांकि टोटल एक सौ इक्यानवे रैंक है और इन्होंने भी यहाँ पे एवरेज अगर देखें पेपर थर्ड और पेपर फोर्थ में इन्होंने एवरेज यहाँ पे 103 और 100 के आसपास इन्होंने एवरेज रखा है और टोटल तीन सौ बहत्तर। और इंटरव्यूज़ की हम बात करें तो इनके मात्र 40 नंबर का इंटरव्यूज़ में मार्क्स इनको ओवरऑल यहाँ पे हंड्रेड्स में दिए गए हैं कैंडिडेट मेंबर्स के द्वारा। काफ़ी बड़ा स्कोर ये नहीं कह सकते, काफ़ी लो यहाँ पे स्कोर यहाँ पे माना जाता है इंटरव्यूज़ का। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट कैंडिडेट्स की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकी 43 रैंक है और इनका इंटरव्यूज़ में स्कोर जो है वो 61 है। और अगर टोटल बात करें तो इन्होंने भी यहाँ पे पेपर थर्ड और पेपर फोर्थ में एवरेज एवरेज यहाँ पे हंड्रेड के आसपास रखा है। उसके बाद नेक्स्ट कैंडिडेट की बात करें तो इनके यहाँ पे एक सौ सड़सठवीं रैंक है और इन्होंने इंटरव्यूज़ में एक इक्यावन मार्क्स ऑब्टेन किए। साथ ही बाकी सब्जेक्ट्स में इन्होंने यहाँ पे 80 से लेके 90 के बीच में एवरेज यहाँ पे रखा है। नेक्स्ट हम बात करें नेक्स्ट कैंडिडेट की तो 108वीं रैंक है। इसी के साथ इन्होंने यहाँ पे मेंस में एक तीन सौ इकहत्तर मार्क्स ऑब्टेन किए। इंटरव्यूज़ में इनको भी यहाँ पे बावन नंबर ही मिले। उसके बाद में हम बात करें नेक्स्ट कैंडिडेट की, इनकी रैंक ग्यारहवीं है और इन्होंने यहाँ पे इंटरव्यूज़ में बासठ नंबर प्राप्त किए और तीन सौ छियासी टोटल मेंस में लिए। उस प्रकार से टोटल 448 के साथ इन्होंने रैंक जो है वो ग्यारहवीं इन्होंने प्राप्त की। उसके बाद नेक्स्ट कैंडिडेट तीन सौ सत्तावन है जिनको जिनको इंटरव्यूज़ में 50 नंबर मिले और ओवरऑल इनके जो मार्क्स हैं वो 401 है। उसके बाद में हम बात करें नेक्स्ट कैंडिडेट की तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये फर्स्ट कैंडिडेट जो मैंने इससे पहले आपके सामने चर्चा कर ली। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो इंटरव्यूज़ हैं, जो इंटरव्यूज़ पैनल के द्वारा जो इंटरव्यूज़ लिए गए थे, काफ़ी इंटरव्यूज़ में आप देखेंगे कि यहाँ पे मार्क्स के कारण यहाँ पे इनके जो नंबर हैं वो देख सकते हैं। साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मार्क्स का काफ़ी बड़ा एवरेज यहाँ पे इंटरव्यूज़ का एक रैंक डिसाइड यहाँ पे हो जाता है, क्योंकि आप देख पा रहे हैं फर्स्ट कैंडिडेट को इतना ज़्यादा इफेक्ट यहाँ पे इंटरव्यूज़ के मार्क्स नहीं किए। बाकी बाकी विषय के बाकी जो कैंडिडेट हैं उनको इंटरव्यूज़ का इतना बड़ा गैप यहाँ पे मिला कि उनकी रैंक यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बढ़ गई। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि अगर आप रिटर्न एग्जामिनेशन में अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर लेते हैं, अगर रिटर्न मार्क्स में आप अच्छे खासे मार्क्स पेपर थर्ड और पेपर फोर्थ में आपने हासिल कर लिए हैं, तो फिर इससे ज़्यादा बड़ा इंटरव्यूज़ का रोल यहाँ पे आपकी इस टोटल सिलेक्शन में होता नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि पेपर थर्ड और पेपर फोर्थ को आपको काफ़ी ज़्यादा फोकस इस एग्जाम्स में करना चाहिए और काफ़ी बेहतरीन तरीके से इस पेपर्स को आपको अटैम्प्ट करना चाहिए। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो समझ में आया होगा। फिर भी किसी प्रकार का कन्फ्यूजन क्वेरीज आपके माइंड्स में है तो दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.